उल्हासनगर शहर में बिस्किट और चॉकलेट जैसी चीज़ें बनाने वाली कंपनियों के बाहर गंदगी का साम्राज्य पसरा हुआ है। गटर और नाली की गंदगी के बीच खाने की चीज़ें बनाई जाती है और फ़ूड विभाग एवं उल्हासनगर महानगर पालिका प्रशासन का इस ओर कोई ध्यान नहीं है। बता दें कि उल्हासनगर कैंप नंबर चार स्थित पेंसिल फैक्ट्री रोड से लेकर श्रीराम टॉकीज के पीछे खड़े खड़े गलोली तक अनेकों कंपनियाँ मौजूद है, जहाँ पर चॉकलेट, बिस्किट सहित अन्य खाने की चीज़ें बनाई जाती है। कंपनियों में बनने वाला माल अन्य शहरों में भी सप्लाई किया जाता है, लेकिन इन्हीं कंपनियों के बाहर गंदगी और उससे निकलने वाली गंदी बदबू फैली हुई है। कंपनी के अंदर और बाहर गंदगी का साम्राज्य देखा जा सकता है। किस तरह कंपनी के मालिक लोगों के स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, इस विषय में फ़ूड विभाग एवं और उल्हासनगर मनपा का आरोग्य विभाग कंपनियों पर कार्रवाई करने में नज़रअंदाज कर रहे हैं। कंपनी के एक मजदूर ने नाम नहीं बताने की शर्त पर हमें जानकारी दी कि कंपनी से हर महीने पैसे वसूले जाते हैं, इसलिए किसी विभाग के अधिकारी किसी भी तरह की कार्रवाई नहीं करते। C V Nirmal, Zee Varta news, Ulhasnagar.